विजया दश्मी जिसे दशहरा भी कहते हैं एक प्रमुख हिंदू त्योहार है जो भारतिय उपमहादवीप और नेपाल में मनाया जाता है इस त्योहार का मुख्य उद्देश भगवान राम के द्वार का विजय का प्रतीकात्मक महत्व मनाना है जब वे लंका के रावन को मार कर अपनी पत्नी सीता को मुक्ती दिलाने के लिए लोटे थे दशरा का अर्थ होता है दस हाथी क्योंकि इस दिन भगवान राम ने रावन के दस हाथों को काट दिया था दशरा का महत्विय है कि यह असत्य और बुराई को पराजित करने का प्रतीक है और आच्छादन के बाद सत्य और धर्म की जीत का प्रतीक होता है इस दिन भारत में राम लीला का आयोजन किया जाता है जिसमें भगवान राम की कथा का नाटक प्रस्तुत किया जाता है इसके अलावा दशहरा के दिन भारतिय लोग अपने घरों को सजा कर खुशियों का इजहार करते हैं और विशेश रूप से माद दुर्गा की पूजा का आयोजन करते हैं इस दिन की पूजा में नौ दिनों तक नौ रूपों की पूजा की जाती है, जिन्हें नौदुर्गा के नाम से जाना जाता है। दशरा के दिन लोग एक दूसरे को विशेश रूप से बच्चों के लिए खिलोने खरीद कर देते हैं और विभिन गीतों और मृत्यों के साथ मिलकर इस्त्योहार का आनंद लेते हैं। दशरा भारतिय संस्कृती में महत्वपून है और यह विजय का प्रतीक होता है, जिसे अच्छे और धार्मिक मारत पर चलने का प्रेना स्रोत माना जाता है।